बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome to Learning with Rizwan. Biodiversity के एक नए lecture के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं steps for the conservation of biodiversity in Pakistan. Pakistan में कौन कौन से Steps लिए गए हैं biodiversity को कंजर्व करने के लिए, हम वन बाय वन वो Steps देखते हैं और चलते हैं इसके लिए स्मार्ट बोर्ड की तरफ।
जी स्टूडेंट्स, तो ये कुछ conservation के Steps हैं जो हम वन बाय वन स्टडी करेंगे। तो conservation of biology एक बेसिकली एक ग्लोबल इशू है और इसलिए ग्लोबली और नेशनली दोनों तरह से इसको डील किया जा रहा है, यानी इंटरनेशनल कंट्रीज़ भी इसमें इन्वॉल्व हैं biodiversity को कंजर्व करने के लिए और नेशनल पॉलिसीज़ भी बनाई जा रही हैं ताकि हम अपनी स्पीशीज़ को प्रोटेक्ट कर सकें। So as you know that Pakistan is also rich in biodiversity और पाकिस्तान के अंदर भी बहुत सारी ऐसी एनिमल और प्लांट स्पीशीज़ हैं जिनको एक्सटिंक्ट होने का ख़तरा है और जो रूरल एरियाज़ हैं वहाँ पर जो गुर्बत बहुत ज़्यादा है और लिटरेसी रेट जो है बहुत कम है, जिसकी वजह से हम conservation के सही मेज़र नहीं कर पा रहे हैं। खैर, इसमें जो सबसे मशहूर तौर पर जो ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं इसके अंदर International Union for the Conservation of Nature and Natural Resources यानी IUCN और WWFP यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड पाकिस्तान जो है ये दो तो, कर रही हैं बहुत ज़्यादा काम। और इसके साथ साथ जो Ministry of Environment and other government and non government institutions हैं वो भी इसके अंदर इन्वॉल्व हैं। तो इस तरह करके आ, कुछ Steps हैं, हम वन बाय वन स्टडी करते हैं। जो पहला स्टेप है जी नेशनल conservation स्ट्रेटजी। तो 1980 के अंदर IUCN जो भी हमने ऊपर इदारा पढ़ा है उसने और पाकिस्तान की हुकूमत ने ये बैठकर एक स्ट्रेटजी बनाई, national conservation strategy for Pakistan, और इसके ऊपर उन्होंने जो है साइन किया और कहा कि भाई हम इसके ऊपर अमल करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप ये किया गया कि UN Convention on Combating Desertification CCD, ये एक ख़ास किस्म का कन्वेंशन है जो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइज़ कराता है। इसका काम ये होता है कि जो गुर्बत है खुश्क इलाकों के अंदर, वहाँ पर जो गुर्बत है उसको भी थोड़ा सा देखा जाए और साथ साथ वहाँ पर जो नुकसानात हो रहे हैं स्पीशीज़ को लेकर उसको भी देखा जाए। तो ये उन्नीस सौ सतानवे के अंदर पाकिस्तान ने CCD को साइन किया था। इसके बाद हिमालयन जंगल प्रोजेक्ट है HJP, इस ये उन्नीस सौ इक्यानवे में स्टार्ट हुआ था पलास वैली के अंदर और जो के पी के के अंदर है। और इसका ये था कि जो हमारी पाकिस्तान का जो सबसे रिचेस्ट biodiversity एरिया है वो ये नॉर्दर्न एरियाज़ जो हैं वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है biodiversity पाई जाती है। तो उस biodiversity को प्रोटेक्ट करने के लिए हिमालयन जंगल प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया था। इसके बाद जी नेक्स्ट स्टेप है conservation of biodiversity of the Sulaiman range Balochistan. आपको पता है बलोचिस्तान के अंदर एक पहाड़ी सिलसिला है जिसे सलमान जो है कोह कहा जाता है और उसके अंदर एक फॉरेस्ट है जी चिलगोज़ा, और वो जो पाकिस्तान के और बल्कि दुनिया के बहुत बड़े जंगलात में उसका शुमार होता है। तो 1992 में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ पाकिस्तान ने स्टार्ट किया था conservation प्रोग्राम के उस फॉरेस्ट की फौना और फ्लोरा दोनों को प्रोटेक्ट किया जाए। इसके बाद जी नेक्स्ट स्टेप ये लिया गया कि नॉर्दर्न एरियाज़ conservation प्रोजेक्ट। इसके अंदर ये कहा गया कि जो नॉर्दर्न एरियाज़ हैं, हमारे शुमाली इलाका जात हैं, वहाँ पर जो हैबिटेट है मुख्तलिफ वाइल्ड स्पीशीज़ का, चाहे वो नदियों के नदियों हैं या चाहे वो झीलें हैं, चाहे वो छोटे मोटे जंगल हैं, तो उन या पहाड़ी इलाके हैं, उन वहाँ पर जितने भी वाइल्ड लाइफ स्पीशीज़ हैं उनको जो है प्रोटेक्ट किया जाए और जो अंडर थ्रेट हैं उनके सर्वाइवल के लिए काम किया जाए। और एन ए सी पी एक प्रोजेक्ट है जिसके अंदर उन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू एफ पाकिस्तान ने ये इम्प्लीमेंट किया था कि जो हंटिंग है स्पीशीज़ की उसको बैन किया जाए। तो ये नॉर्दर्न एरियाज़ conservation प्रोजेक्ट था। इसके बाद चित्राल के अंदर कुछ माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं जो मतलब दूसरे मुल्कों से माइग्रेट करके आते हैं और वहाँ पर बहुत ज़्यादा हंटिंग का प्रेशर था, बहुत ज़्यादा हंटिंग हो रही थी। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ पाकिस्तान ने वहाँ पर भी एफ़र्ट्स अपनी लगाई ताकि हंटिंग प्रेशर को क्या किया जाए, कम किया जाए, और ये काफ़ी हद तक इसके अंदर कामयाब भी हुए थे। इसके बाद जी चिल्तन मारखोर मारखोर आपको पता है इसके conservation के लिए एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया, वो अगेन डब्ल्यू डब्ल्यू एफ पाकिस्तान ने ये आ, किया और इसके लिए एक मैनेजमेंट के लिए पार्क बनाया, और जिसमें हज़रगंजी नेशनल पार्क जो है ये क्वेटा के अंदर पार्क बनाया गया है ताकि चिल्तन मारखोर को वहाँ पर उनको हैबिटेट मुहैया करके उनकी सर्वाइवल की जा सके। And the last is ban on games. तो फॉरेनर विज़िट करते थे नॉर्दर्न एरियाज़ को और गेम्स वगैरह खेलते थे, ठीक है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ पाकिस्तान ने उसके ऊपर बैन किया और इसको इलीगल प्रैक्टिस देकर इसको ख़त्म किया गया। तो ये कुछ Steps थे जो आपकी बुक में लिखे हैं। अभी जो नए प्रोजेक्ट हैं उसके अंदर ये आपके सामने green clean green Pakistan project है, सुनामी ट्री जो है वो प्रोजेक्ट है, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारे इन्वायरमेंट, मिनिस्ट्री ऑफ इन्वायरमेंट जो है वो काम कर रही है और conservation के ऊपर भी काम चल रहा है। तो दैट्स इट।
स्टूडेंट्स, तो ये थे steps for the conservation of biodiversity. I hope आपको समझ आए होंगे। तो क्वेश्चन आज ये है कि पाकिस्तान के इमरान खान की हुकूमत के आने के बाद भी एक नया प्रोग्राम स्टार्ट किया गया था प्लांटेशन का। उस प्लांटेशन प्रोग्राम का नाम आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। ये आज का आपका क्वेश्चन है। मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, दूसरे बच्चों के साथ भी शेयर करें, वीडियो के ऊपर लाइक का बटन ज़रूर दबाया करें। दैट्स इट, अल्लाह हाफिज़।